नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं सभी कुशल मंगल से होंगे। स्वागत है आपका आपके channel exotic plants and care में। दोस्तों, आप जो ये प्लांट देख रहे हैं और इसके ऊपर जो फ्लावरिंग आप देख रहे हैं, इस फ्लावरिंग में थोड़ा अंतर है, क्योंकि इस फ्लावरिंग में एक ब्रांच की टिप के ऊपर कम से कम पाँच पाँच छः छः फ्लावर खिले हुए हैं, यानी कि इसमें बंच में फ्लावरिंग हुई है। आप देख रहे हैं कि एक टिप है और उस पर पाँच पाँच छः छः फ्लावर खिले हुए हैं और कई ब्रांचों पे तो पाँच से ज़्यादा भी फ्लावर हैं। तो आप देख रहे हैं ना कि ये फ्लावरिंग जो हुई है कितनी ज़बरदस्त तरीके से हुई है। ये ऐसे ही नहीं हुई है, इस पर हमने बहुत मेहनत करी है और इसके अंदर जो हमने ट्रिक लगाई है वो ज़ीरो ऑफ कॉस्ट की है। ना तो हमने इसके अंदर कोई बूस्टर डाला है और ना ही इसके अंदर हमने कोई हज़ार दो हज़ार की फर्टिलाइज़र इसके अंदर ला के डाली है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बंच फ्लावरिंग का जो नु-, नुस्खा है वो बताएंगे कि किस तरीके से हमें इस तरह की फ्लावरिंग मिल सकती है। दोस्तों, यूट्यूब पर मोर फ्लावरिंग के लिए ज़्यादा फ्लावरिंग कैसे लें, इस तरह की तमाम वीडियो आपको मिल जाएंगी, लेकिन इस तरह की बंच फ्लावरिंग आपको कैसे मिले, इस तरह की जानकारी आज तक आपको किसी ने नहीं दी होगी। तो हम वो ट्रिक आपको बताएंगे। वो ट्रिक यदि आप अपने प्लांट पर लगाएंगे तो ऐसी ही फ्लावरिंग आपको मिलेगी। तो आप देख रहे हैं ना, मेरे adenium प्लांट्स की हर ब्रांच पर ठीक इसी तरह की फ्लावरिंग हुई है। आप देखिए, एक ब्रांच है सिंगल और उसके ऊपर चार से पाँच, पाँच फ्लावर इस पे लगे हुए हैं और कहीं पे पाँच से ज़्यादा भी हैं। और ऐसा नहीं है कि पाँच ही हैं, पाँच के बाद खिलने वाले भी हैं, तो अपकमिंग फ्लावर भी इसके अंदर हैं। तो आप ध्यान से देखिए और एक ही ब्रांच के ऊपर इतने फ्लावर कैसे पा सकते हैं। इस पे देखिए, इस पे तो छः हैं, पाँच से छः तो नॉर्मल बात है, बहुत से पे और भी ज़्यादा संख्या में फूल हैं। आप देख रहे हैं एक एक टिप पर फ्लावर आपको मिलेगा। और दोस्तों, ये फ्लावरिंग जो हुई है किसी भेदभाव के बिना ही हुई है। देखिए, ये ओबेसम का प्लांट है मेरा और इस पर भी उसी तरह से फ्लावरिंग हुई है। आप इनकी पत्तियों पे जो एक धब्बे से आप देख रहे हैं, बस इन्हीं इसी की वजह से इतनी फ्लावरिंग इनके ऊपर हुई है। बस यही वो राज है जिसकी वजह से इतनी फ्लावरिंग हुई है। और दोस्तों, इस तरह की फ्लावरिंग लेने के लिए हमें कोई बहुत ज़्यादा समय भी नहीं लगा है। पिछले महीने हमने अपने टेरेस गार्डन का ओवरव्यू आपको दिया था, आपको मैं आई बटन पे वो वीडियो लगा दूंगा, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। उस समय हमारे प्लांट पर, किसी भी प्लांट पर इतनी फ्लावरिंग नहीं थी। एक दो फ्लावरिंग थी, एक दो फ्लावर थे, लेकिन इतनी संख्या में नहीं थी। हमने जो प्रोसेस इसके साथ किया उसके साथ एक एडिशनल वर्क भी किया था, लेकिन हमने आपको पिछली वीडियो में वो इसलिए नहीं बताया था क्योंकि हमने वो पहली बार किया था। और हम आपके साथ वही एक्सपीरियंस शेयर करते हैं जिसमें हमें सफलता मिलती है। आप देखिए, ये भी ओबेसम का प्लांट है, इसका बहुत ही डार्क, बहुत ही बढ़िया फूल आता है।
और इसके ऊपर भी आप देख सकते हैं, इसके ऊपर भी बंच फ्लावरिंग हुई है। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ अरेबिकम और थाईसोको के ऊपर ही इस तरह की फ्लावरिंग हो सकती है। आप उस नुस्खे को अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो ये आपकी ओबेसम पे भी होगी। ये देखिए मेरा थाईसोको का प्लांट है और इसके फ्लावर बहुत ही लाइट कलर के आते हैं, बहुत सुंदर आते हैं। इसका तो सीड पोट भी बनने वाला है और जल्द ही हमें इसके बीज भी मिलेंगे। और देखिए आपको विजिबल हो रहा होगा। और इसके जो लीफ हैं इसके ऊपर भी आप वो स्पॉट देख रहे होंगे। ये देखिए, ये हमारा अरेबिकम का प्लांट है। इसके फ्लावर भी काफ़ी बड़े हैं और काफ़ी अच्छे से इस पर आया। इसका दोस्तों क्या हुआ कि इसके ऊपर हमने जो लीफ कट कर दी थी तो इसके ऊपर ज़्यादा हम छिड़काव कर नहीं पाए। तो छिड़काव कम होने की वजह से, क्योंकि इसकी लीफ जल्दी से आई नहीं, उस समय आई नहीं जब हमने इसके ऊपर छिड़काव किया था। तो दोस्तों वो जो घोल है वो घोल किस चीज़ का है वो मैं आपको बता देता हूँ। उसके लिए आपको ज़ीरो रुपीज़ खर्च करने होंगे, या फिर आप अपने घर से वहाँ तक जाएंगे तो आपको उतना तेल लगाना पड़ेगा, जलाना पड़ेगा, तभी आप वहाँ तक पहुँचेंगे, तो वही इसमें खर्चा आएगा, बाकी इसके अंदर कोई खर्चा नहीं आएगा। तो दोस्तों सभी लोगों ने चूल्हा तो देखा ही होगा, हर कोई गांव से बिलोंग्स करता ही है और किसी न किसी के रिलेटिव रहते ही हैं, तो चूल्हा तो सभी ने देखा ही होगा और सब उसके बारे में जानते ही हैं कि वो किस तरह से चलता है। दोस्तों उसके अंदर जो हम जो गोबर के बने हुए उपले और बहुत सी जगह उसको कंडे भी बोल देते हैं, उनका इस्तेमाल करते हैं। तो आप देख रहे हैं मेरे इस फ्लावर पे एक बी बैठी है, थोड़ा अजीबो-गरीब बी है और ये इन आराम कर रही है, इसका काफ़ी पेट भर गया है। ये देखिए किस तरह की बी है ये। तो इसी तरह के इंसेक्ट्स मेरे प्लांट्स को इस समय पोलन पॉलिनेशन कर रहे हैं। तो दोस्तों बस आपको उसी चूल्हे की जो जो राख होती है जब खाना बन जाता है वो उसके अंदर से जो ऐश निकलती है, तो उसका आपको इस्तेमाल करना है। लेकिन उसका इस्तेमाल कैसे करना है ये अभी आपको मैं बता रहा हूँ। आप उसको जब लेके आएँ तो यदि आप एक किलो ऐश लेते हैं तो एक किलो के ऐश के अंदर सौ ग्राम आपको चूना मिलाना है। अब चूना कौन सा मिलाना है, ऐसा नहीं है कि कोई भी चूना आप मिला दें। उसके अंदर आपको जो चूना आप देखते हैं जो सड़क के किनारे बिछाया जाता है, आपको वो चूना इस्तेमाल करना है। और दूसरी चीज़, यदि आपको सिंडर की ऐश मिल जाए, यानी कि जब हम सिंडर को छानते हैं उसके अंदर से जो धूल निकलती है उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं कम मात्रा में। दोस्तों अपनी एक पिछली वीडियो में मैंने आपको एक स्पाइडर के बारे में जिक्र किया था, तो आज वो स्पाइडर देखने को मिल गई है। आप इस स्पाइडर को देख सकते हैं, ये वाइट कलर की होती है। ये बड़ी मधुमक्खी को भी अपना शिकार बहुत आसानी से बना लेती है, इससे सावधान रहें आप भी।
तो दोस्तों, जो मिश्रण मैंने आपको बताया है उसको आपको पानी के अंदर एक बहुत ही पतला लिक्विड बनाकर स्प्रे कर देना है। एक बार मिश्रण बना के रख लें, जितना ज़रूरत हो उतना पानी में मिलाएं और स्प्रे करते रहें। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। यदि वीडियो पसंद आती है तो लाइक का बटन दबाना ना भूलें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।